ऊटी के लहसुन में आज रही सीधी पांच हजार रुपए की तेजी। जी हाँ किसान भाइयों, मैं हूं प्रिंस पाटीदार। आज तारीख हो चुकी है चार अगस्त और रविवार का दिन, और आज जो है यानी दो दो जगह मंडी लगी है तमिलनाडु में, जैसा कि आपको पता है वडुगापट्टी और मेट्टुपलायम में। तो किसान भाइयों, मैं अभी आपको जो भाव बता रहा हूँ मेट्टुपलायम का भाव बता रहा हूँ। तो आज जो है वहां पर सीधी सीधी पांच हजार रुपए की सीधी तेजी देखने को मिल पा रही है बाजार में। जी हाँ किसान भाइयों, बात करें सबसे पहले आवकों की तो पैंतीस हजार पैंतीस हजार प्लस कट्टों के आसपास आवके रही है वहां पर देखने को मिल पा रही। बाकी हाँ, आज पांच हजार रुपए की तेजी वहां पर देखने को मिली है। जैसा कि किसान भाइयों सीधे सीधी ऊंचे में टॉप भाव की अगर हम बात करें तो तकरीबन आज जो है रहा है पांच सौ तीस रुपए पर केजी, यानी तिरपन हजार रुपए प्रति क्विंटल। किसान भाइयों, जैसे कि पिछला जो यानी गुरुवार को मंडी खुली थी उस दिन भाव रहा था वहां पर चार सौ अस्सी यानी अड़तालीस हजार रुपए प्रति क्विंटल। आज वही जो है वही भाव जो मतलब वही वाला जो माल है एकदम सुपर लॉट वाला वो बिका है तिरपन हजार रुपए प्रति क्विंटल। किसान भाइयों, आज जो है तेजी देखने को मिली है। और वही हम बात करें मतलब मीडियम भाव की, तो मीडियम भाव की अगर बात करें तो किसान भाइयों आज रहा है चौवालीस हजार, पैंतालीस हजार, छियालीस हजार तक जो है मीडियम माल का जो भाव देखने को मिला है। किसान भाइयों सीधा सा कह सकते जो सुपर यानी मीडियम, उसमें वो मिलावट वाला भी आता है, कुछ हो जाता है ऊपर से नीचा सा, बाकी हाँ वो आप जानते हैं इस चीज को। किसान भाइयों बात करें मीडियम लड्डू के भाव की तो तीन सौ बीस रुपए प्रति केजी यानी बत्तीस हजार रुपए प्रति क्विंटल के अराउंडेड अराउंडेड ऊपर नीचे थोड़ा बहुत भाव आज देखने को मिला है, जो कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। वही किसान भाइयों छोटी छोटी कलियां यानी टूट फूट वाला जो माल होता है उसके भाव की बात करें एक सौ सत्तर रुपए प्रति केजी के हिसाब से देखने को मिला है, यानी सत्रह हजार रुपए प्रति क्विंटल के हिसाब से नेट वहां पर बिका है। बाकी यहां पर की बात करें, आज जैसे दलोदा मंडी में भी मंडी लगी थी तो वहां के भाव की बात करें तो किसान भाइयों कुछ कुछ लॉट जो पचास हजार भी बिके हैं और कुछ कुछ लॉट चालीस हजार भी यहाँ पर मतलब अराउंड चालीस हजार से पचास हजार की जो पोजीशन देखने को मिली है दलोदा मंडी, यानी एमपी की बात कर रहा हूं। और तमिलनाडु में आज जो है पांच हजार रुपए की तेजी वहां पर देखी है, यानी वहां पर पांच हजार जो है तेज बाजार देखने को मिला है। तो किसान भाइयों आप ये वीडियो कहां से देख रहे हैं मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा। और क्या आप वहां के भाव की रेगुलर जानकारी यानी अपडेट हर एक, जैसे कि दो दिन मंडी चलती है, एक तो गुरुवार को चलती है और एक चलती है रविवार के दिन, तो क्या आप इस तरह के भाव देखना चाहते हैं या नहीं, मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा। और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो भाई प्लीज सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। जय जवान जय किसान।